हेलो फ्रेंड्स, गार्डनिंग करना ना बहुत सुखद अनुभव है, लेकिन उससे जब हो, क्या होता है ना, कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है और ऐसी वो प्रॉब्लम होती है जो आप नहीं सोचे होते हैं तो दुखद हो जाती है। देखिए आज कुछ बंदरों ने मेरे चार पांच प्लांटर भी तोड़ दिए और ये आपके ये जेड प्लांट है जिसको मैं टोपियारी बनाने की कोशिश कर रही थी, उसको भी उन्होंने तोड़ दिया है। अब इसको रिपोर्ट करना होगा। रिपोर्ट करना कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन कोशिश ये की जाती है कि स्प्रिंग या ऑटम में हम लोग रिपोर्ट करें तो पौधा जल्दी रिकवर करता है। ऐसे में थोड़ी बहुत परेशानी होती है तो पौधा शॉक में चला जाता है। तो कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। पहला कि हमें इन पौधों को, जड़ों को छेड़ना नहीं है, क्योंकि अक्सर ये काम हमारे यहाँ बारिश में भी होता है। बारिश में चूंकि adenium के प्लांट को छुआ भी नहीं जाता, जो रूट को रिपोर्ट नहीं किया जाता, लेकिन बिना रूट को डिस्टर्ब किए मैं उस समय भी इसको लगा लेती हूँ। तो देखिए ये मैं लगाने जा रही हूँ। मैं सिंडर बेस्ड या सैंड बेस्ड ही सॉइल लेती हूँ। यदि 50% सैंड है, नहीं है तो 50% सिंडर डालती हूँ। और उसके बाद वर्मी कंपोस्ट है, धान की भूसी है, कोकोपीट है और जो भी आपको डालना है डालिए। लेकिन शुरू शुरू में हमारे पौधों को नाइट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि उनको ग्रोथ करना होता है, तो इसलिए मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट की मात्रा थोड़ी ज़्यादा मिलाई है अदर खाद के फर्टिलाइजर के अलावा। दूसरा, इसको हमें कोशिश ये करना चाहिए कि थोड़ा धूप डायरेक्ट ना लगे। बड़े होने के बाद भी थोड़ा सा जब बड़ा होना नहीं, मतलब जब ये रूट ये इसकी सेट हो जाए उसके बाद भी मुझे डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है, क्योंकि जब आपके यहाँ का टेम्परेचर 40 प्लस जा रहा होता है ना, तो इसकी जो ऊपर की जो वो होती हैं ब्रांचेज होती हैं बहुत सॉफ्ट होती हैं, वो जल जाती हैं और जलने से वहां से पौधा सूखता है और फिर धीरे धीरे पौधा मर जाता है। तो ये भी हमको सावधानी रखनी है कि कब लोग कहते हैं ना कि adenium को बिल्कुल धूप में रखें रखें, लेकिन बहुत ज्यादा धूप में रखेंगे तो ये भी पौधा जलता है। तीसरा, पानी का ध्यान। अभी मिट्टी इसकी मॉइस्चर है मिट्टी में, तो मैं इसको आज पानी नहीं डालूंगी, कल थोड़ा सा मैं स्प्रिंकल करूंगी और नेक्स्ट डे से मैं पानी डालूंगी। पानी आप हमेशा अपने एरिया के टेम्परेचर के अनुसार रखें। देखिए ये मेरा जेड प्लांट है, ये भी बहुत हार्डी प्लांट है और देखिए मैंने कुछ टोपियारी बनाने की कोशिश की है, दिल का शेप का बनाने की कोशिश कर रही हूँ। वैसे मैं पौधों को बहुत बांधती नहीं हूँ, शुरू ही किया है और मुझे उतना आता भी नहीं इसमें। तो देखिए इसकी भी रिपोर्टिंग करनी है, थोड़ा सा रिपोर्टिंग में टेंशन भी है क्योंकि ये सीजन रिपोर्ट का नहीं है। तो हमेशा इसको भी मैं वही करूंगी कि मैं रूट को बिना डिस्टर्ब किए सैंडी सॉइल में ही लगाऊंगी, क्योंकि इसके लिए सैंडी सॉइल ही ज़रूरत होता है। हम सब जानते हैं कि जेड प्लांट में पानी कम लगता है, लेकिन मैं बताऊं आपको, मैं डेली पानी डालती हूँ, डेली शाम को पानी डालती हूँ, नहीं होता सुबह भी डाल देती हूँ। देखिए ये adenium का भी है जो, तो इसलिए आप पानी जब भी सेट करें अपने एरिया के अनुसार ही सेट करें। देखिए मैं कोयला जरूर डालती हूँ सॉइल में, आगे मैं कहना भूल गई, कोयला जो वुड वुड चारकोल होता है ना, वो मैं जरूर अपने पौधों में डालती हूँ।
तो इस तरह से ये मेरा ये देखिए, ये भी adenium बहुत छोटा है, इसमें भी मैंने वही लिया है। और जेड प्लांट में भी, क्योंकि थोड़ा भी होगा तो इसकी पत्तियां तुरंत गिरा देगा ये जेड प्लांट, और ज़्यादा पानी देंगे जेड प्लांट में तो जड़ सड़ेगा। तो हमें पानी को चेक करके और तो डालना है, और अधिक पानी डालने में भी और कम पानी डालने में भी पत्तियां इसकी सूखी हो जाती हैं। तो हमें जेड प्लांट हो चाहे adenium हो, हमेशा हमको मिट्टी के पॉट में ही लगाना चाहिए। अभी मेरे पास कुछ दिनों से मिट्टी के पॉट नहीं थे तो मैंने मिट्टी का पॉट नहीं यूज किया, प्लास्टिक में ही लगाया है। तो अभी ये देखिए, इस जेड को मैं भी प्लास्टिक के पॉट में लगा रही हूँ और थोड़ा इसकी जड़ को मैं ऊपर करूँगी और फिर मैं इसको लगा दूंगी। और इस तरह से आप किसी भी सीजन में अपने पौधों में थोड़ी सी सावधानी बरत के आप पौधों को लगा सकते हैं। और अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel. Thank you for watching.